ओम नमाशिवाये अधिक उपकार करने की भावना रखने वाले मित्ता करने की प्रवरित्ती प्रवल होती है। आज भी चंद्रमा की यूती शनी के साथ बनी रहेगी मगर नक्षद्र सुक्र का होगा जिस्चे अस्वासंबंदी संवेधन सिल्ता संभावित है रचनात्म क्रिया सिल्ता बनी रहेगी मगर मन को किसी एक विशय पर एकादर करने में परेशानी महसूस होगी। निर्णे लेने की छमता प्रभावित होगी और अनिस्चित्ता का भाव हावी रहेगा। हलाकि आर्थिक पक्स मजबूत रहेगा हर काम करने के प्रती मेहनत करने की प्रभृत्ती और प्रयास जारी रहेगे। मगर विभागी सहयोग और उचित दिशाने बेश में कमी महसूस होगी। मेश राशी के जात्कों के लिए स्वासंबंधी उतार चड़ाव लगा रहेगा। सारीरिक रूप से आलस्य और मानसिक सुस्ती महसूस होगी। मगर व्यावसाइक गाईत की पूर्ती होगी और कारेच्षेत में उत्साह जनकिस्तिती बनी रहेगी। पारिवारिक पिरना मिलती रहेगी। मगर सुख शांती में कमी महसूस होगी। विवेचनात्मक कारियों में पत्नी की सलाह लाव गायक से धोगी। मगर कुछ कामों में पहल करने की प्रवृत्ती और कारेवर्या प्रभावित हो सकती है। हलाकि शिक्षा प्रद्योगता में सफलता मिलेगी, वैवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अन्कूल रहेगा और देव दर्शन के योग बनते हैं बिश रासि के जात्मों के प्रभावशाली ब्यक्तित और बौधित शमता में ब्रिद्धी होगी नीजी मामलों में भी तनाव पैदा हो सकता है विद्ध्यातियों के लिए आज का दिन सामाने रहेगा आपने प्रयास जारी रखें नीजी संबंधों में मानसिक दबाव और छोटी याद्रा या प्रभास की स्थिती संभावित है एलर्जी और मौसम संबंधी संक्रमण होने का संकेत भी मिलता है साथ ही वहां सावधानी से चलाएं मित्धुन दासी वाले जात्रों को कारे च्छतिती ब्यस्तता बनी रहेगी नई कारी ओजनाओं के प्रस्ताओं मिलेंगे मगर सकारात्मक सोच और सकरियता में कमी संभाव है और निर्णे लेने की च्छमता प्रभावित रहेगी कुछ ही ओजनाओं को कारे रूप में परिवर्टित कर सकते हैं साजेदारी के कामों में भी लाब संभाव है मगर आय की गती धीमी रहेगी वाणी की मिर्दूलता बनाए रखें निजी वर इस्तेदारों के वीज तनाप और इस्ति संभावित है मगर पारिवारिक प्रणा मिलती रहेगी और आर्थिक पक्स मजबूत रहेगा विद्याथियों के लिए आज का दिन अनुकूल है नवकरी करने वाले गती रात महसूस करेंगे हर काम आसानी से संपन होगा और वयवाहिक प्रयास फलिभूत होगे करकराशिके जात्कों के लिए सनी चंद्रमा की यूती छठे भाव में सुक्र के नक्षक्र में बनी हुई है मन में उठरा है मानसी का संतुष्टी और नकारात्मक विचारों से दूर रहे वाद वीबाद को टालना उचित होगा हलाक कि आर्थिक लाव मिलता जाएगा और साजेदारी सफल रहेगी नीजी निवेश के लिए आज का दिन अनुकूल रहेगा उचित मार्ग दर्शन की क्रिणा मिलती रहेगी और सरकारी कामकाज पूरे होंगे विध्यात्यों के लिए आज का दिन सामान रहेगा भावनात्मक लगाव और मानसिक संवेदना बढ़ी रहेगी संतान के प्रतिचिंता का माहौल और पारिवारिक सदस्यों के स्वास्त पर भ्यान देना चाहिए साथ ही वह हम सालधानी से चलाएं सिंग राशी के जातकों की स्वास संबंधी जटिलताएं बढ़ सकती हैं मगर उर्जास्तर और सक्रियता बनी रहेगी और रात विश्वास में उतार चराव संबावित हैं नई कार्योजनाओं की पहल जारी रहेगी और कारिच्षेत्र का बिस्तार होगा आर्थिक मामलों में नए निवेश का योग बना हुआ है सनी चंद्रमा की यूती और चंद्रमा का सुक्र के नक्षद्र में होने से सक्रियता प्रभावित हो सकती है मिध्याथियों को महनत अधिक करनी पड़ेगी न्यायाला यावाद विवाद संबंधित मामलों में अनुकूलता मिलेगी वैवाहिक प्रयाथ सार्थक होंगे पारिवारी प्रतिष्ठा में ब्रिद्धी होगी और वैवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनुकूल रहेगा कन्या राषि के जात्कों के लिए आथिक पक्ष मजबूत रहेगा और आथिक लाव के कई नए अउसर सामने आएंगे कारिचित में निवेश का योग बना हुगा है जो कि लावदायक रहेगा नई कार योजनाओं में सफलता मिलेगी मित्रों और संबंधियों का सहयोग आपके लिए लावदायक सीद होगा मगर मा के स्वास्त की चिंता और द्रियस्ती का दवाव महसूस करेंगे वयवाहिक योजनाओं फलिगूत होंगी और सामाजी प्रतिष्ठा में वृद्धी होगी सरकारी कामकाज पूरे होंगे स्वास्त के प्रतिष्ठ सावधान गाना चाहिए मौसम संबंधी जटिलताएं संबावित हैं चंद्रमा सुक्र के नक्षत्र में हैं अतहँ भागेवस प्रयास साथक होंगे तुला राश के जात्कों के लिए आज का दिन सहयोगी रहेगा नियत्रित करने की छमता विक्सित होगी सकारात्मक प्रेणा मिलती रहेगी और कारेच्षकर में बिस्तार की योजनाएं फलिगूत होंगी नई कारी योजनाओं के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा साजेदारी के कामों में सफलता मिलेगी और सरकारी काम पाई पूरे होंगे आर्थिक पक्ष में सगे संबंधियों से संयोग भी मिलेगा और रुके हुए काम संपन्ध होगे अध्यन अध्यापन के लिए समय अनकूल है रुके हुए या विवारित मामले भी सुलच सकते हैं और वैवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा ब्रिष्टिक राशिके जात्मों के कारेच्षेत्र में बिस्तार होगा और प्रतियोगी भावना विक्सित होगी मगर नकारात्मक सोच संबावित है सनी चंद्रमा की यूती वाणी भाव में है नकारात्मक सोच के प्रति प्रवरित्ती बनी रहेगी हाला कि कारेच्छत की निरंतर्दा जारी रहेगी और आथिक लाव के कई अवसर सामने आएंगे मगर कुछ उद्यश्यों की पूर्ती में ब्याउधान भी संभव है हाला कि नेजी संबन्द प्रगाड होंगे और साज्यदारी लाग गायक रहेगी संतान संबन्धि दायत की पूर्ती होगी तिद्यार्थियों के लिए आज का दिन सामान रहेगा और अपने स्वास पर विशेश ध्यान देना चाहिए धनु राशे के जातकों की सारेरिक उर्जा और मानसिक सक्रियता साथ ही द्रिष्चा सक्ती और आप दिश्वास प्रभावित होंगे सनी चंद्रमा की यूती आपकी राशी पर ही है वाडी में मधुरता कायम रखें नवीन कारी और जिनाओं में इस्थिर्था बनी रहेगी कुछ कामों में रुकावट या आड़ चने भी संबावित हैं मगर आखिक पक्ष मजबूत रहेगा और लाव के कई आउसर सामने आएंगे सामाजिक परतिष्ठा बनी रहेगी मगर विभागी मामलों में सावधानीय पेख्छित है सिक्षा प्रत्योगता के लिए समय अनगूल है वैवाहिक मामलों में सफलता मिलेगी और नीजी निवेष के लिए आज का दिन अनगूल रहेगा मकर राशिक के जात्मों को नीजी मामलों में जटिलताएं संभावित हैं मानसिक उतेजना और मन का अंतरदंद आज के दिन ज्यादा रहेगा बेर्थ की भागदोड और नावसक यात्रा और अपवय का संकेत नहीं मिलता है हलाकि परिष्टितियों को ध्यान में रखते हुए आप अपनी योजनाओं को कुशलता से इंडियांसिक करते रहेंगे साशन सत्ता वधिकारियों का सहयोग बना रहेगा आर्थिक वक्ष सामान रहेगा अध्यान अध्यापन में परिष्रम आवसक है हापसी तालमेल में कमी और नीजी संबंदों में तनाव महसूस होगा स्वास्त पर ध्यान दें और वाहन सावधानी से चलाएं कुम्भराशी के जात्कों के लिए आज का दिन सहयोगी रहेगा सकारात्मत प्रयासों में तेजी आएगी और पारिवारिक सहयोग में विद्धी होगी आथिक लाभ मन मुताबिक बना रहेगा पहले की रुकी हूई योजनाव को लागू करने में मदद मिलेगी विवारित योजनाव में सम्झावता करना लागदायक रहेगा नीजी संबन्द प्रगाड होंगे, सरकारी कामकाज पूरे होंगे और विभागी सहयोग बना रहेगा पारिवारिक सुक सुहाद में पृद्धी होगी मगर स्वार संबन्धी मामलों में आवसिक साउधानी बनाए रखे मीन राशिक जातकों को आज के दिन मानसिक चिंता और मन का अंतरवदन धावी रहेगा चंद्रमा के शुक्र के नक्षत्र में और सनी चंद्रमा के प्रभाव से कार्वी ओजनाओं के छेतर में निरने लेने में उतार चड़ाओ की इस्तिती बनी रहेगी उत्साह और आत्मिश्वास में कमी महसूर होगी मगर अपनी रुके हुई योजनाओं को चालू रखें धैर्य और मेहनत करने की प्रभृत्ति बनाए रखें सफल रहेंगे संतान के प्रतिचिंता बनी रहेगी हलाकि आतिक सहयोग मिलता रहेगा और आपके आवस्यक काम संपन्ध होंगे और नीजी संबंधों में ध्यान रखना चाहिए साथ ही स्वास संबंधी आवस्यक साउधानी बनाए रखें आज के लिए बस इतना ही कल फिर मिलेंगे ओम नमाशिवायद